दिपावलित पांची दीन खरीदारी के लिए बहुत शुब है धन्तेरस पर बन रहा है सिद्ध योग नमस्कार मैं हुँ डॉक्टर स्रीपति रिपाठी सनातन संस्कृति में कार्तिक मास बहुत महत्तोपूर्ण है कार्तिक मास परवित्यवारों से भरा हुआ है यह मां धन् धन्तेरस चट आदि इसी द्रम्यान आते है आपको बता दें कि दिपावली का जो यह परव है यह काफी पवित्र है इस द्रम्या धन्तेरस दिपावली चट आदि परव बहुत महत्तोपूर्ण है और यह परव मनात हुए लोगों में बहुत उच्चाह का महोल दिखता है दिपावली त्योहारों का शुभारंब धन तेरस से प्रारंब हो जाता है। धन तेरस 23 तिथी को मनाया जाता है। जो की इस वर्स 29 अक्टूबर को है। इस साल दिपावली तक 5 दिन खरिदारी के लिए बिहधी शुभ है। लोग अपनी शुभिधा के अनुशार, घर, सोना चांदी, बरतन, गाड़ी, जमीन, पीतल का समान, इलेक्ट्रोनिक समान, आदिकी खरिदारी चाहे तो कर सकते हैं। धन तेरस के दिन सिद्ध योग बन रहा है। इस योग में खरिदारी अती लामकारी होगी। साथ ही इस द धार्मिक अनुश्थान करना मंगलकारी सिद्ध होता है। धन तेरस के मौके पर धातु खरिदना शुभ माना जाता है। इस दिन सोना, चांदी, तांबा, पीतल, कासा, आदि खरिद सकते हैं। ऐसी माननेता है कि इस देने किस भी चीज की खरिदारी करते हैं। उसमें पा मनाई जाएगे। इस दिन से मालक्ष्मी का अवाहन शुरू होगा। इस योग में चांदी के आवगुशन, मवेशी, उपकरण, तांबे की बस्तू, इलेक्ट्रोनिक समान, उपकरण आदि खरिदना शुभ होगा। खास कर 29 अक्टूबर इस दिन धन तेरस और धन वंतरी जैनती मनाई जाएगे। इस दिन सिद्ध जोग का संजोग भी बनना है। जिसे अबूच मुहुर्त कहा जाता है। इसमें सोना, चांदी का सिक्का, लक्ष्मी और गनेस, भगवान की मूर्ती, बरतन, जाडू, घरेलु शमाय, दिया, वाहन, मिट्टि के बरतन खरिदना, ब्यपार शुरू करना यह सब बहुत शुफ फलवर्दक होगा। 30 अक्टूबर दिपावली से एक दिन पहले हनुमंत जैनती का सुरू संजोग भन रहा है। इस दिन बैधृति योग का संजोग भन रहा है। इस योग में ग्रिह उपयोगी समान के साथ अन्य उपयोगी स समान भी खरीच सकते हैं। खरिदारी करना लाफदायक शिद्ध होगा। 31 अक्टूबर दिपावली इसी दिन है। इस दिन प्रिति योग बन रहा है। इस योग में खरिदारी करना बहुत ही लाफकारी होगा। इस दिन पूर्जर सामगरी, बस्त्र, शुब मुहुर्त मे भगवार गणेश और माता लक्ष्मी का पूजन करने से सुख, बैभाव, संपत्ति, यस की प्राप्ति होती है।